प्यारे बच्चो नमस्ते कैसे हो बच्चो तुम सब अच्छे हो ना बहुत बढ़िया बच्चो क्या तुमने कवा, कबूतर, तोता और मुर्गी इस तरह से पक्षी देखे हैं बताओ तो भोला कववा कैसे आवाज करता है बहुत बढ़ी हाँ काउं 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 और चड़िया कैसे आवाज करती है चूं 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 इसी तरह याद करो मुर्गी कैसा आवाज करती है हाँ मुर्गी बोलती है कुकुडुकु कुकुडुकु और बच्चो मुर्गी की छोटे छोटे बच्चो को तुमने देखा है मुर्गी के बच्चो को चूजा कहा जाता है तो चूजा कैसे आवाज करता है वो भी चू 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 पहले करता है जब वो बड़ा हो जाता है तब वो भी कुकुडू कू आवाज करने लगता है धान खाती है मुर्गी, चावल खाती है, बहुत अच्छा बच्चो, इस तरह से मुर्गी और चुजे ऐसी चीज़े खाते हैं, हमें भी तो अपनी पसंद का खाना अच्छा लगता है ना, जैसे खाने में हो सकता है, तुम कुछ मीठी चीज़े पसंद करते हो, या तो कुछ लोग खटी चीज़े पसंद करते हैं, और कुछ लोग नमकिन या तीखी चीज़ पसंद करते हैं, अच्छा बच्चो, खटी और मिठी चीज़े तो सब असाने से खा लेते हैं, लेकिन यदि कभी भूल से कोई तीखी चीज़ खालो, तब कैसा लगता है, हाँ, चोटे बच्चे तो तीखा लगने पर रोने लगते हैं और जल्दी इसे ही फिर उन्हें पानी पीना पड़ता है या तो फिर कुछ मिठा खाना पड़ता है पर सोचो यदि कोई पक्षी या कोई मुर्गी कोई तीखी चीज खाले तो वो कैसे अपनी मुखी जलन ठीक करेंगे जानना चाहोगे हम तुम्हारी हिंदी पुस्तक के पाठ ग्यारा लालू और पीलू एक कहानी को पड़कर जानते हैं कि इसमें जो मुर्गी के चूजे हैं उन्होंने मिर्ची खालेने पर क्या उपाई किया तो तयार हो इस कहानी को सुनने के लिए आओ मैं तुम्हें पढ़कर सुनाती हूँ यह कहानी एक मुर्गी थी, मुर्गी के दो चूजे थे चूजे मतला मुर्गी के बच्चे एक का नाम लालू, दूसरे का नाम था पीलू लालू लाल चीजे खाता था और पीलू पीली चीजे खाता था एक दिन लालू ने पधे पर कुछ लाल लाल देखा लालू ने उसे खा लिया अरे यह तो मिर्ची थी लालू की जीब जलने लगी वह रोने लगा मुरकी दोड़ी हुई आई पीलू भी भागा वह पीले पीले गुड का टुकडा ले आया लालू ने चट से गुड खाया उसके मुँगी जलन ठीक हो गई मुर्गी ने लालू और पीलू को लिपटा लिया तो बच्चो कैसी लगे तुम्हें कहानी आव इस कहानी को तुम मेरे साथ एक बार फिर से पढ़ो एक मुर्गी थी उसके दो चूजे थे एक का नाम लालू दूसरे का नाम था पीलू लालू लाल चीजें खाता था और पीलू पीली चीजें खाता था एक दिन लालू ने एक पौधे पर कुछ लाल लाल देखा लालू ने उसे खा लिया अरे यह तो मिर्ज थी लालू की जीब जलने लगी वह रोने लगा मुर्गी दोड़ी हुई आई पीलू भी भागा वह पीले पीले गुड का टुकडा ले आया लालू ने जड़ गुड खाया उसके मुग की जलन ठीक हो गई मुर्गी ने लालू और पीलू को लिपटा लिया अब इस कहानी को तुम अपने घर के लोगों को भी पढ़ कर सुनाना आओ अब इस पार्ट से जुड़े कुछ हम गतिविदी करते हैं तुमें यह गतिविदी करने में बहुत मज़े आएगा उसके लिए हमें खेल खेलते हैं कौन उड़ेगा और कौन नहीं उड़ेगा तो मैं तुमें कुछ नाम बोल कर बताती हूं जिसमें से तुम्हें उंगली उठाना है और बताना है कौन उड़ेगा जब उड़े तो तुम्हें अपनी उगली इस तरह रखनी है और जो नहीं उड़ेगा उसमें अपनी उगली नहीं उठानी है तो देखो पहला चित्र है मुर्गी थोड़ा सा उड़ती है मुर्गी तोता, कवा, बंदर मैंने अपनी उगली नहीं उड़ाई क्योंकि बंदर नहीं उड़ता कबूतर कबूतर उड़ता है हाथी मैंने अपनी उगली नहीं उठाई क्योंकि हाथी नहीं उड़ता गरया गरया उड़ेगी शेर शेर नहीं उड़ेगा मज़ा आया ना यह खेल खेल कर ठीक है चलो अब हम अगली गतिविधी करते हैं अब इस गतिविधी में तुम्हें यह बताना है कि जब मैं कोई नाम बोल रहे हूं उसमें कितनी आवाजे हैं इसके लिए तुम चुटकी बजा सकते हो तो पहला शब्द है पी लू अब चुटकी बजा कर देखो इसमें कितनी आवाजे हैं और कौन-कौन सी आवाजे हैं पी लू कितनी चुटकी बज़े दो चुटकी कितनी आवाजे हैं इसमें दो आवाजे हैं कौन-कौन सी आवाजे हैं पहली आवाज पी और दूसरी आवाज लू शाबस बच्चों आगे बढ़ते हैं गुड इसमें ताली बजा कर देखो कितनी आवाजे हैं कौन-कौन सी आवाजे हैं गू-ड कितनी आवाजे हैं तो आवाजे पहली आवाज गू दूसरी आवाज ड ठीक है अब बच्चो इसी तरफ तुकड़ा इसमें देखो कितनी आवाजे हैं चुटकी बजा कर देख सकते हो तुकड़ा कितने बार चुटकी बजाई मैंने? तीन बार पहली चुटकी किसके लिए? तु दूसरी कड़ा और फिर ड़ा तो पहली आवाज है इसमें टू ठीक है बच्चो? अब हम एक और शब्द के बारे में ताली बजा कर देखेंगे कितनी आवाजे हैं और कौन-कौन सी आवाजे हैं? तो लिप्टा ली-प-टा कितनी आवाजे हैं? शब्बास तीन आवाजे पहली आवाज ली तूसरी आवाज प और तीसरी आवाज टा ठीक है बच्चो? चलो इस पार्ट में आये ऐसे और भी शब्दों के बारे में तुम ताली अच्चुट की बजा कर देख सकते हो कि उसमें कितनी आवाजे हैं और कौन-कौन सी आवाजे हैं ठीक है? आव बच्चो अब इस पार्ट से जुड़े हम कुछ अभ्यास कारे करते हैं जिसमें तुम्हें दिये गए प्रश्णों के उत्तर बताना है पहला प्रश्ण है मुर्गी के बच्चे को क्या कहते हैं? सुनाना तुमने इस पार्ट में? शाब बास इसका उत्तर है मुर्गी के बच्चे को चूजा कहते हैं अगला प्रश्ण है पीलू कैसी चीज़ें खाता था? याद है? बहुत बढ़िया इसका उत्तर है पीलू पीली पीली चीज़ें खाता था अगला प्रश्ण है लालू की जीब क्यों जलने लगी? याद आगया ना? हाँ इसका उत्तर है लाल मिर्च खा लेने के कारण लालू की जीब जलने लगी अगला प्रश्ण है पीलू ने लालू को गुड़ लाकर क्यों दिया था? इसका उत्तर है पीलू ने लालू को गुड़ लाकर इसलिए दिया ताकि लालू के मुख की जलन ठीक हो सके अगला प्रेश्ण है पीलू और लालू को अगर हरी चीजे पसंद होती तो वे क्या खाते जैसे यादे ना लालू लाल लाल चीजे खाता था और पीलू पीला पीला चीज खाता था तो इस तरह यदि उनको हरा कोई रंग का चीज पसंद होता तो क्या खा सकते थे वो इसका उत्तर है पीलू और लालू को अगर हरी चीजे पसंद होती तो वे अमरूद, सीता फल, आम, तरबूज और पेड के पत्ते आदी खा सकते थे अच्छा बच्चो अगला अभ्यासकारी हम करेंगे जिसमें हम उ और उ की मात्रा वाले शब्दों को पहचानेंगे इन शब्दों को तुम्हें ध्यान से देखना है और मेरे साथ पढ़ना है पहले खंड में देखो यहाँ पर उ की मात्रा है उ मतला छोटा उ उल्लू का उ ठीक है अब इसमें देखो कौन-कौन से शब्द हैं गुलाब, गुबारा, गुड और गुडिया इन सभी शब्दों में ग में छोटा उ की मात्रा लगी है ठीक है, देख रहे हो ग में कैसी मात्रा लगी है बहुत बढ़ी है, अगले खंड में देखो, यहाँ पर हमें उ की मात्रा वाले शब्द दिये गए है जिसमें जो शब्द हैं उसके नीचे मात्रा को बड़ाउ की मात्रा को कैसे लिखा गया है इसे ध्यान से देखो जैसे पूजा, पूड़ी, मूली और लड़ू इसमें ड़ में देखो लड़ू के ड़ में देखो कैसी मात्रा है शबास यहां मात्रा नीचे की तरफ घुमे हुई है तो वो है उ की मात्रा ठीक है बच्चो आओ अब इससे जुड़े तुम कुछ और अभ्यास कारे करो यहां कुछ शब्द दिये हैं इनमें तुम्हें उ की मात्रा वाले शब्द खोचकर उसमें गोला लगाना है जैसे कौन कौन से शब्द है माला मीरा मीनू मधुमक्खी मोर मुर्रा मूली मुस्कान मोती मैना मंदिर मूंगा मूनगा और मूग फले ठीक है तो देखो पहला शब्द है मधुमक्खी इसमें धा में छोटाओ की मात्रा लगी है ठीक, अगला शब्द है मुर्रा, ठीक, यहाँ पर बूमे छुटू की मात्रा है, फिर अगला शब्द है मुस्कान, ठीक है, अगला शब्द है मुन्गा, शाबास बच्चो, आगे बढ़ते हैं, अब इस तरह से तुम्हें बढ़ाउ की मात्रा लगे वाले शब्द खोचकर गोला लगाना है, ठीक है, देखो, यहाँ कुछ शब्द दिये हैं, अब तुम्हें याद है ना, बढ़ाउ की मात्रा नीचे की तरफ खुमा हुआ रहता है, तो काजू, इस सब्द में देखो, जमे, जो मात्रा लगी है यह बढ़ाउ की मात्रा है, ठीक है, मुमफली, यह यहाँ पर भी म म में बढ़ाउ की मात्रा है ना, तो हम इसे भी गोला करेंगे, ठीक, शेरू, लड़ू, शर्वत में तो कोई मात्रा नहीं है, गुडिया, यहाँ पर ग में मात्रा है, लेकिन वो छोटाउ की मात्रा है, मिठाई, पुलाव, खीरा, गेहू, तो गेहू इसम में भी हमें बड़ाव की मात्रा है तो यहां पर भी हां गोला करेंगे ठीक है बच्चों और हल्वा में बड़ाव की मात्रा नहीं है तो इसे छोड़ दो आगे बढ़ते हैं अब अगला शब्द देखो लड़ू तो यहां पर डमें बड़ाव की मात्रा है तो इसे भी गोला करेंगे अब आगे बढ़ते हैं इसमें तुम्हें मैं कुछ ग्रे कारे देती हूं जिसे तुम घर पर कर सकते हो तो पहले कुछ अक्षर दिये हैं और उसमें जू को जोड़कर तुम्हें शब्द बनाना है जैसे पहला है का फिर यदि उसमें जू जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा काजू इसी तरह से और भी जो अक्षर हैं उन्हें जू के साथ जोड़कर शब्द बनाओ और लिखो अगला ग्रीह कारे हैं दिये गए अक्षरों को बोलकर लिखो और पढ़ो तो देखो इस तरफ कौन-कौन से हैं और क्या बोलेगे उन्हें लू शू घू दू और रू ठीक है तो इस तरह से इन अक्षरों को बोलो और लिखो और बच्चो अब तुम्हें मैं मन पसंद काम देती हूं तुम्हें मुर्गी या चूजे का चित्र बनाना है और उस पे रंग भरना है तो बच्चो अब जल तक तुम सुरक्षित रहो घर पर रहो